नमस्कार, आप देख रहे हैं City Tehelka. मैं हूं जितेंद्र अहलावत और फिलहाल हम खड़े हैं Aasan Kalaan, जो कि विधानसभा Panipat ग्रामीण से है। और आज हमारे साथ जो बातचीत करेंगे वो शहरी विधायक Parmod vij हैं और इनका यहाँ पर आने का क्या तात्पर्य है उसके बारे में पूछेंगे। बहरहाल आपको ये भी बता दें कि विधानसभा Panipat ग्रामीण का जो यह गांव Aasan Kalaan है, Parmod vij विधायक Panipat शहरी द्वारा गोद लिया गया है। आज दौरा किया, क्या क्या समस्याएं देखी देखने को मिली और क्या क्या ग्रामीणों से बातचीत हुई। विधायक जी आज Aasan Kalaan में पहुंचे हैं, तो क्या यहाँ पर पाया आपने और किस तरह से दौरे में क्या समस्याएं आपको देखने को मिली, किस किस तरह से देखते हैं आप?
जितेंद्र जी, सबसे पहले बहुत पवित्र स्थान है ये। यहाँ भाई सतनाम सिंह जी और गुरुद्वारे में पहले दर्शन किए हमने, माथा टेका और उसके बाद भाई जी के दर्शन किए। और उसके बाद मेरे साथ जब सभी साथी मेरे मेरे मंडल के हमारे महामंत्री राममेहर जी हैं, साथ में हमारे इस मंडल से हमारे नरेंद्र जी नरेंद्र जी शिवा मंडल से हमारे अध्यक्ष हैं और हमारे अध्यक्ष राजेश जी हैं यहाँ पर, साथ में सोमवीर जी सोमवीर जी आए हुए हैं और साथ में कृष्ण भाई है, सभी साथी हमारे साथ में आए हुए हैं। मेरा बड़ा बेटा आशीष भी मेरे साथ में है। ये जब माननीय मुख्यमंत्री ने घोषणा की कि सभी विधायक ग्रामीण क्षेत्र में दो दो करोड़ रुपए का विशेष पैकेज दिया गया, तो हमारा सौभाग्य है कि मुख्यमंत्री जो शहरी विधानसभा हैं, जिनकी शायद ऐसी सात विधानसभा हैं हरियाणा में जिनको कोई गांव नहीं लगता, तो हमने माननीय मुख्यमंत्री प्रार्थना की, उन्होंने तुरंत हमारे को दो दो करोड़ रुपए सभी विधायकों को शहरी विधानसभा को दिया और कहा कि आप किसी भी ग्राम को अडॉप्ट कर सकते हो। तो मेरे लिए पवित्र स्थान है आसन, मेरा बहुत श्रद्धा है यहाँ पर। और हमारे सरपंच मेरे साथ खड़े हुए हैं सोनू भाई, इनसे पूरा हमने जिक्र किया कि क्या क्या गांव में काम और हो सकते हैं। मैं आज जब गांव में पहले भी आना हुआ है, गांव ठीक बना हुआ है, अच्छा गांव बना हुआ है, साफ़ सुथरा है, गलियां साफ़ है, नालियाँ बनी हुई हैं, व्यवस्था में सुधार निरंतर हो सकता है। और मैंने ये देखा है जब इनसे संपर्क किया और भाई जी साथ में बैठे सतनाम जी, तो यहाँ पर दो करोड़ रुपए इसी गांव को दे दिया ताकि योजनाबद्ध तरीके से इस गांव का और विकास किया जाए। आज सभी ग्रामीण वासियों से मिलने का मौका मिला और आगे भी आते रहेंगे। और आज एक विशेष कारण था यहाँ आने का कि यहाँ का एक बच्चा विकास, अभी दसवीं के जब रिजल्ट आए, गवर्नमेंट स्कूल में वो बच्चा पढ़ता है और वो हैंडीकैप भी है, लेकिन उस बच्चे ने लगभग साढ़े तिरानवे परसेंट नंबर लिए हैं। उसके घर में उसकी बहन है जो उसको पढ़ाती है और बहुत ही गरीब परिवार है और उसके टीचर्स ने भी मुझे जानकारी मिली उसकी बहुत मदद की, थोड़ी बहुत पैसे से मदद की, पढ़ाई में मदद की और बच्चे ने इतना परफॉर्मेंस किया है कि मैंने अपने परिवार में अपने बेटे से आशीष से बात की, बहू से बात की, धर्मपत्नी से बात की, तो फिर हमने ये निर्णय लिया कि हम इस Family को अडॉप्ट करेंगे।
जो बच्चा इतना लायक है, जो बिना किसी की मदद के अगर चौरानवे परसेंट नंबर ले सकता है तो वो जीवन में कुछ भी बन सकता है। और अगर हम अपने जीवन काल में किसी एक परिवार को भी ऊपर उठा देते हैं तो बहुत बड़ा काम है। आप सारी दुनिया में बहुत लोगों का नहीं करते तो एक का तो करो। तो बेटे ने पूरी योजना बनाई है। इसके लिए हम इस परिवार को जितना बच्चा पढ़ना चाहेगा उसकी टोटल जिम्मेवारी विज परिवार की है। जहाँ तक पढ़ना चाहेगा, पोस्ट ग्रेजुएशन करे, ग्रेजुएशन के बाद मेडिकल में जाए, इंजीनियरिंग में जाए, जितना भी वो पढ़ना चाहेगा उसकी बहन भी, दोनों के लिए योजना। और इसके साथ ही साथ घर के खर्चे को भी बड़ा योजनाबद्ध तरीके से मेरी धर्मपत्नी और बहू यहाँ आएंगी, उनके पास बैठेंगी और जैसे जैसा उनकी नीड होगी उसको पूरा किया जाएगा। इसके साथ ही साथ इन बच्चों का पूरा ध्यान रखेंगे। और मैं तो सरपंच जी से भी प्रार्थना की है, सोनू भाई से, कि आप भी यहाँ उनका ध्यान रखिए। राममेहर जी की ड्यूटी लगी है, साथ में नरेंद्र जी की ड्यूटी लगाई है कि महीने में एक बार ज़रूर आके परिवार का हालचाल जानेंगे। ऐसी योजना बना के जा रहे हैं। मुझे यकीन है इस बात का कि ये बच्चा बहुत बड़ा अफसर बनेगा, बहुत लायक बच्चा है और इसमें बहुत पढ़ने की ललक बहुत है। आज जब मैंने उससे ये पूछा अंदर अलग से कि आपको एक बड़े स्कूल में डाल देते हैं, खर्चे की चिंता मत आप करिए, गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ता है, तो उसकी बहन और उसने बहुत अच्छी एक बात कही। कहता हमारा ये स्कूल बहुत बढ़िया, गवर्नमेंट स्कूल जहाँ मैं पढ़ रहा हूँ, टीचर्स बहुत अच्छे हैं, बहुत ध्यान रखते हैं और टीचर्स बहुत कैपेबल टीचर्स हैं, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाते हैं। मैं तो इसी स्कूल में, इसी गांव में पढ़ूंगा और मैं आगे से भी अच्छा करूंगा। ये सुन के तो हमें और भी अच्छा लगा कि पार्टी सरकार जो इस टाइम काम कर रही है, गांव के अंदर स्कूल जिस तरह से डेवलप हो रहे हैं, टीचर्स जिस तरह से अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, ये एक उदाहरण है ये बच्चा कि उन टीचर्स द्वारा पढ़ के इतने बड़े नंबर ले रहा है। मैं इस परिवार को, इन बच्चों को पूरी शुभकामनाएं देता हूं कि अपना मन लगा के पढ़ाई करें और एक बड़े से बड़ा अफसर बने। और सरपंच जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद है कि मुझे आने का मौका मिला और सभी साथी मेरे साथ हैं।
और गांव में और व्यक्ति भी मिले हैं और किस तरह की समस्याएं हैं वो देखने को मिले जिनको पूरा कर सकते हैं आप?
एक गंभीर समस्या नज़र आ रही है, गांव वाले बता रहे हैं कि ये गांव हालांकि थर्मल के इर्द गिर्द और एक कोर्ट का डिसीजन भी है शायद कि यहाँ चौबीस घंटे लाइट रहनी चाहिए, ऐसा मुझे बताया गया है। लेकिन इसके साथ ही साथ यहाँ बताया गया आठ घंटे का कट चल रहा है क्योंकि गर्मी का समय है और ऐसे समय में लाइट जा रही है जब ये दोपहर को आराम करने के लिए आते हैं, ऐसे समय में लाइट जा रही है तो इनको दिक्कत है। यकीनन तौर पे इसको सॉल्व करना होगा। मैं आ, भाई संजय भाटिया जी से बात करूंगा कि उन्होंने प्रेजेंटेशन संजय जी को भेजी है, संजय जी से और महिपाल जी से बात करके उनके ध्यान में बात लाऊंगा। ये
तो आज ग्रामीण क्षेत्र में आए हैं, शहरी विधायक हैं, गोद ले रखा है, तो कैसा लगा ग्रामीण आंचल आपने?
मुझे ग्रामीण हमेशा अच्छा लगा है। मैं आपको बताता हूँ कि कुछ साल पहले तक मैं, मेरे कुछ मित्र थे, हम हिसार बहुत जाते थे और हमारा ये निश्चित होता था कि हिसार के प्रवास के दौरान एक दिन हम पातन गांव में ज़रूर जाते थे। मुझे हमेशा गांव में आके अच्छा लगता है और ये गांव खास करके साफ बना हुआ है, इसमें सफाई है इस गांव के अंदर। और मेरे ख्याल सोनू जी ने बहुत अच्छा तरीके से इसको संभाला हुआ है, इसके लिए उनको भी बहुत बहुत मुबारकबाद है। गांव में जब दो करोड़ रुपया और लगेगा उसका एक एक पैसे का सदुपयोग होगा, एक भी पैसा कम नहीं लगना यहाँ पर, उसका कोई मिसयूज नहीं होगा और आवश्यक काम होगा जो ज़रूरी है। ये ना हो कि कोई काम ऐसा कर दिया जाए जिसकी ज़रूरत ही नहीं है, तो निश्चित तौर पे ध्यान से करेंगे।
तो आगे भविष्य में दौरे इस तरह से जारी रहेंगे आपके?
आपको बताया ना, हर महीने आएंगे, कभी मैं आऊँगा, कभी मेरी धर्मपत्नी और बहू आएंगे, परिवार का भी ध्यान रखने आएंगे और जो विकास का काम हो रहा होगा उस पर भी नज़र रखेंगे।
तो ये थे विधायक Panipat शहरी, जो कि Panipat ग्रामीण क्षेत्र के Aasan Kalaan जहां पर उन्होंने गोद लिया है और उन्होंने आश्वासन दिलाया है कि यहां जिस तरह की भी समस्या होगी उनको जो है पूरी तौर पर ठीक किया जाएगा और समय समय पर उनका दौरा भी रहेगा। बहरहाल आज एक परिवार को भी उन्होंने अडोप्ट किया है, तो साथ के साथ उन्होंने यहाँ की जन समस्याओं को भी सुना और उन्होंने ल-, यहाँ भरोसा दिलाया लोगों को कि वह समय समय पर आकर लोगों को किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होने देंगे। अब देखना यह दिलचस्प होगा कि विधायक इस गांव को किस तरह से आगे ऊंचाइयों पर लेकर के जाते हैं। सहयोगी धर्मवीर सरावत के साथ जितेंद्र अहलावत, City Tehelka, Panipat.